परमाणु की एनवी बोर कक्षा की त्रिज्या एन स्क्वायर के अनुक्रमानुपाती होती है या बोर की किसी स्थायी कक्षा की त्रिज्या एन स्क्वायर के अनुक्रमानुपाती होती है, हम इसे देखेंगे। चलिए हम हाइड्रोजन परमाणु के बोर सिद्धांत के साथ इस बात को समझेंगे कि परमाणु की एनवी बोर कक्षा की त्रिज्या एन स्क्वायर के अनुक्रमानुपाती होती है। हमारे पास में एक इलेक्ट्रॉन है जिसका द्रव्यमान m है और वो आर त्रिज्या की एनवी कक्षा के अंदर वी चाल से घूम रहा है। ये एनवी कक्षा है, वी चाल से वह घूम रहा है। यहाँ प्लस ई और माइनस ई के अपने अर्थ हैं। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर हाइड्रोजन परमाणु की, तो हाइड्रोजन के नाभिक के चारों ओर केवल एक ही इलेक्ट्रॉन जिस पर माइनस ई चार्ज होता है घूमता है। ठीक है, हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक Z is equal to one होता है। तो अगर हम उसको अगर काउंटिंग में लेंगे तो Z is equal to क्या होगा, वन होगा, और इस पर नाभिक, इसके नाभिक पर जो आवेश होगा वो प्लस ई होगा। तो हम हाइड्रोजन के लिए ही बात करेंगे। अब यहाँ हम, हमें दिखाई दे रहा है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या कर रहा है, उसका द्रव्यमान एम है, उसकी त्रिज्या आर है, और हमने कहा वो एनवी कक्षा में वी चाल से क्या हो रहा है, घूम रहा है। तो उसको वृत्तीय गति करने के लिए क्या चाहिएगा, अभिकेंद्र बल चाहिएगा। और उसको वृत्तीय गति के लिए अभिकेंद्र बल कौन प्रदान करेगा, उसको वृत्तीय गति के लिए अभिकेंद्र बल प्रदान, प्राप्त होगा नाभिक के धनावेश और इलेक्ट्रॉन के ऋणावेश के बीच के आकर्षण बल से, जिसको हम स्थिर वैद्युत आकर्षण बल कहते हैं। तो कूलाम के नियम से इसकी वैल्यू हम लिखेंगे। ठीक है, तो यहाँ हमने जो बात समझी थी वो थी कि हाइड्रोजन परमाणु के लिए Z is equal to one होता है। अब इलेक्ट्रॉन के वृत्तीय गति के लिए आवश्यक अभिकेंद्र बल को लिखेंगे तो ये हो जाएगा M V square upon R, अभिकेंद्र बल का सूत्र है, कक्षा ग्यारहवीं से हम लोग जानते हैं। और इज इक्वल टू हम लिखेंगे इसको नाभिक के धनावेश और इलेक्ट्रॉन के ऋणावेश के बीच आकर्षण बल, तो क्या होगा वो, okay, it is Q one Q two upon four pi epsilon zero R square. तो क्यू वन क्यू टू की जगह हो जाएगा ई इंटू ई। ठीक है, आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती, तो इस आवेश का परिमाण ई, इसका भी परिमाण ई, तो ये आवेशों के परिमाणों का गुणनफल और अपान फोर पाई एप्सिलॉन जीरो, ठीक है, इंटू आर स्क्वायर, ठीक है, ये दूरी का वर्ग। क्लियर हुआ? क्या फार्मूला है कूलाम के, जो हमारा कूलाम का जो नियम है उससे जो कूलाम बल का जो सूत्र आता है वो होता है one upon four pi epsilon zero Q one Q two upon R square. तो यह क्यू वन क्यू टू के प्लेस पर हो गया ई इंटू ई, और बाकी बातें वही है क्योंकि दोनों आवेशों के बीच की दूरी आर है। और यहाँ आप जेड ई भी, जेड ई लिख सकते थे, लेकिन यहाँ हाइड्रोजन परमाणु के लिए जेड इज इक्वल टू क्या है, वन है। चलिए अब हम जो कर सकते हैं उसको हम करेंगे। तो यहाँ अभी हमें कुछ नहीं करना, इसको इक्वेशन नंबर वन दे दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम जो बात जानते हैं वो ये है, बोर का जो क्वांटीकरण प्रतिबंध है वो कहता है कि जो इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग होता है, किसी भी स्थायी कक्षा के अंदर जो इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग होता है जिसे हम एम वी आर से व्यक्त करते हैं, वो एच अपान टू पाई का पूर्ण गुणज होता है, ठीक है। तो वो हो जाता है N H upon two pi, okay. तो यहाँ एन की वैल्यू क्या है, वन टू थ्री फोर है, है ना। तो ये बात जो हम जानते हैं बोर, बोर के क्वांटीकरण प्रतिबंध से कि जो इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग है एम वी आर, वो N H upon two pi होता है, मतलब एच अपान टू पाई का पूर्ण गुणज होता है। और यहाँ पर एन इज इक्वल टू आप लिख सकते हैं one two three four dash dash, okay. अब यहाँ से आपको क्या करना है कि वी स्क्वायर की वैल्यू निकाल लीजिए और यहाँ पर पुट कर दीजिए। चलिए मैं वी को रोक लेता हूँ पहले, तो क्या हो जाएगा फिर वी की वैल्यू मेरे पास में आ जाएगी N H upon two pi M R, okay. और यहीं से मैं इसका स्क्वायर कर देता हूँ, तो स्क्वायर करने से मुझे वी स्क्वायर मिल जाएगा एन स्क्वायर एच स्क्वायर, और टू का स्क्वायर फोर हुआ, pi square M square R square, okay. ये वी स्क्वायर का मान आ गया, इसको मैं इक्वेशन नंबर टू दे देता हूँ। अब मेरे पास में क्या करना है, मुझे ये वी स्क्वायर की वैल्यू उठाकर मुझे यहाँ रखना है, ठीक है। तो मुझे आप एन वी बोर कक्षा की त्रिज्या, मतलब मुझे तो आर का मान निकालना है कुल मिलाकर। तो चलिए मैं वी स्क्वायर का मान समीकरण एक में दो से उठाकर एक में रख देता हूँ, ओके। चलिए हम रखते हैं। तो अब यहाँ ध्यान से देखिएगा आप कि जो मेरा समीकरण एक है उसका क्या रूप बनने वाला है। एम अपान आर तो रहेगा, ये एम अपान आर हो गया, और वी स्क्वायर के प्लेस पर ये वैल्यू हो गई N square H square upon four pi square M square R square, okay. और इज इक्वल टू वही मान है हमारा, ठीक है। ये E into E upon four pi epsilon zero R E मैं यहाँ लिख देता हूँ। तो मैंने जो किया वो आपने देखा, क्या किया मैंने कि ये जो वी स्क्वायर था, इस वी स्क्वायर का मान यहाँ से वी स्क्वायर का मान लेकर यहाँ लिख दिया है, ओके। अब जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल करना है, जो आसानी से कैंसिल हो सके उसे कैंसिल करना है। देखिए आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हुआ तो एक पाई बच जाएगा, एम से एम का स्क्वायर कैंसिल होगा तो एक एम बच जाएगा, ठीक है। बस उतना ही करना है, उससे ज़्यादा अगर हमें नहीं दिख रहा है हमें नहीं करना है। तो देखिए N square H square, okay, और यहाँ से क्या हुआ, पाई बचा है क्योंकि फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हुआ है तो ये एक पाई यहाँ बच रहा है, और एम से एम का स्क्वायर कैंसिल हुआ तो एक एम बच रहा है, ठीक है, क्लियर है। और आर स्क्वायर से आर का स्क्वायर कैंसिल हो गया तो ये आर जो है इसके गुणा में है तो ये आर यहाँ आ गया, क्लियर है। और इज इक्वल टू हमारे पास जो बचा वो हम लिख लेते हैं, तो ये हो गया E into E upon epsilon zero, क्योंकि four pi R square cancel हो गया, four pi R square cancel हो गया, ओके। अब आप यहां से क्या करने जा रहे हैं, देखिए आपको आर की वैल्यू निकालना है, निकाल लीजिए। तो आर की वैल्यू क्या आएगी, देखिए आप, ये हो जाएगी, यहां से देखें आर की वैल्यू को, तो ये आर को यहां ले लीजिए, तो ये हो जाएगा एप्सिलॉन जीरो इधर चला जाएगा तो epsilon zero N square H square, okay. और अपान क्या हो जाएगा, देखिए E square E into E नीचे आ जाएगा तो ये हो जाएगा ई स्क्वायर और ये हो गया पाई एम, तो पाई एम ई स्क्वायर। तो ये आर की वैल्यू आपके आ गई, आर को इधर ले लीजिए और ये सारे मानों को इधर कर दीजिए तो अपने आप आर की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। ये जो मान आपको ब्लैक में दिखाई दे रहा है epsilon zero एच जो कि प्लैंक प्लैंक कांस्टेंट है, पाई जो है 3.14 होता है, एम इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है, ई आवेश है। तो ये सब वैल्यूज़ क्या है, कांस्टेंट है, स्थिर है। जो बदलने वाली बात हो गई वो अब क्या हो गई, हमें दिख गया कि जो है आर है ये सीधे सीधे प्रोपोर्शनल है किसके, एन स्क्वायर के। मतलब हम ये बात कह सकते हैं कि बोर की किसी भी स्थायी कक्षा की जो त्रिज्या है वो एन स्क्वायर के क्या होती है, अनुक्रमानुपाती होती है। अगर हम यहाँ एन की वैल्यू को एक लिख देंगे तो एन की वैल्यू को एक लिखने पर क्या होगा, ये epsilon zero H square upon pi M E square हो जाएगा। और ये जो वैल्यू आएगी ये आपकी प्रथम कक्षा के लिए, मतलब जहाँ पर n is equal to one होगा तो उसकी त्रिज्या सबसे कम होगी। तो यहाँ अगर आप n is equal to one रख देते हैं तो ये जो त्रिज्या आएगी इस कक्षा की त्रिज्या को बोर त्रिज्या कहेंगे और ये कक्षा कहलाएगी हमारी बोर कक्षा। धन्यवाद।